देखो बेटा, जब से प्रयास प्रारंभ हुआ और परीक्षा हुई, उसके बाद से जब पता चला कि जो है इस तरह की फॉल्ट आई है, इस तरह की जो है गतिविधियाँ हुई, इस तरह के कृत्य हुए हैं, मन तो नहीं मान रहा था, लेकिन जब साक्ष्य देखे गए अलग अलग जगहों पर वायरल चीजों को देखा गया तो विश्वास हुआ और दिल टूट गया। उसके बाद उम्मीद तो प्रशासन ही है, उम्मीद तो शासन ही है, उम्मीद राज्य को चलाने वाले राज्य के जो मुख्यमंत्री साहब हैं वो हैं, प्रधानमंत्री जी हैं, मतलब देश को चलाने वाले, तो हम उम्मीद उन्हीं से कर सकते हैं। हम उम्मीद अपने जनप्रतिनिधियों से लेकर के अपने सबसे बड़े जो पदाधिकारी हैं, सबसे बड़े जो राज्य पे बैठे हुए लोग हैं, उन्हीं से कर सकते हैं। हम लोगों ने अपनी बातों को रखा, अपने पक्ष को रखा, अपने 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 मन की, दिल की बातों को कहा, जो हमारे अंदर की संवेदना थी उसको हमने व्यक्त किया। और जब ये चीजें शासन तक पहुँची तो शासन क्या रिएक्शन अभी आप देख रहे हैं कि किस तरह से सामने आ रहा है। शासन के साथ साथ मीडिया कर्मियों का भी रिएक्शन किस तरह से सामने आ रहा है। उन्होंने लिपि चुपी बातों को, जैसे कहते हैं ना कि चुपड़ी सुपड़ी बातों को लेकर के हमारे सामने अपनी बातों को अपने स्पष्ट कर दिया। जो भी कुछ कहना था, कभी मीडिया के छोटे मोटे वक्तव्य निकल कर सामने आए जिसमें कुछ भी स्पष्ट, कोई भी खास विरोध नहीं किया गया। कल एक जो है जब जाँच कमेटी बनी, जब देखा गया कि भाई हम लोग को भरोसा हुआ कि जाँच कमेटी बनी है तो ज़ाहिर सी बात है कि निष्पक्षता से जाँच करेगी, उन बिंदुओं पर कार्य करेगी जो बिंदु सामने आ रहे हैं, जिसको लेकर के पूरा युवा वर्ग, पूरा प्रदेश, पूरे टीचर कम्युनिटी के सारे लोग परेशान हैं, डिस्टर्ब हैं, और हम लोग को बड़ी आशा उम्मीद थी। लेकिन उस जाँच कमेटी का कार्य ही क्या है, अब इस पर भी क्वेश्चन बनने लगा है। उस जाँच कमेटी ने, हो सकता है कि भाई देखो, जब इतनी सारी चीजें सबके सामने लगातार आ रही है तो उनके पास भी वो चीजें आई होगी, ऐसा नहीं है। हालाँकि वो साक्ष्य बटोरे कैसे करे, क्या करे, उन्होंने मतलब चीजों को दूसरे दिशा में ले जाकर के जोड़ना शुरू कर दिया। उनको ये लग रहा है कि जो टीचर खड़े होकर के बच्चों के लिए बोल रहे हैं, वो बच्चों को भ्रमित कर रहे हैं, उन्हें उत्साहित कर रहे हैं, मतलब उन्हें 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 डिस्टर्ब कर रहे हैं, उन्हें व्याकुल कर रहे हैं और उन्हें जो है माहौल क्रिएट करने की भूमिका में ला रहे हैं। तो ऐसा हमारा कोई उद्देश्य नहीं है कि हम माहौल क्रिएट करने की बात कर रहे हैं। हम तो यहाँ अपनी बातों को रख रहे हैं, अपने अपने अधिकार की बात कर रहे हैं। हम उन हर एक बच्चे की मेहनत को लेकर के यहाँ पर डिस्टर्ब है, जिसने जो है पूरी ठंडी दो से तीन महीने तक स्ट्रगल किया, मेहनत किया। पिछले पांच साल से लोग जो है परीक्षा का इंतजार करते करते थक गए, तो आज जाकर के एक मौका मिला। तो अगर उसमें एक भी बच्चा असफल होता है उस उस प्रक्रिया की वजह से, उस स्थिति की वजह से, तो ज़ाहिर सी बात है डूब मरने की बात तो है ही है। मैं गवर्नमेंट को, मैं शासन प्रधान जो पदाधिकारी है उनको मैं पूरी तरह से इस बात के लिए जिम्मेदार ठहराता हूँ। और अपनी बात कहने में कोई बुराई नहीं है, अपनी बात को लेकर के हक से अपनी बात को कहना चाहिए और जहाँ जरूरत पड़े वहाँ पर अपने साथ खड़े होकर के अपने आप को स्पष्ट करना चाहिए। नहीं तो व्यक्ति क्या है, वो जीवंत कहाँ है? अगर जो गलती को देखते हुए, अन्याय को देखते हुए सह ले, चुप रहे, शांत रहे, बैठा रहे, वो व्यक्ति नहीं, वो जीवंत ही नहीं है। हमें अगर जीवित है, हम जिंदा हैं, हमारे अंदर जान है, हम जो है एक इंसान हैं, तो हम निश्चित तौर पर हम गलत जहाँ पर सामने आएगा गलत का विरोध करेंगे। और हमारे जो बच्चे, जो छात्र हमसे पढ़ते लिखते हैं, हम उनके लिए जीवन खड़े रहेंगे, हम कहीं से भी पीछे हटने वाले नहीं हैं।
जहां पर भी बात आएगी, जिस तरह की बात आएगी, आंदोलन से लेकर के हर तरह की बात आएगी, वहां पर हम आपके सामने खड़े रहेंगे। हम शासन जो पदाधिकारी हैं, जो भी प्रशासनिक पद पर हैं, उनसे हाथ जोड़ करके निवेदन करते हैं कि आप इस प्रक्रिया को संज्ञान में लें और इसका एक समाधान दें, इसका, इसके लिए खड़े होकर के छात्रों से बात करें, एक अपना बयान जारी करें, स्पष्ट करें कि हम इस पर प्रक्रिया करने, अब इस पर कोई ना कोई रिएक्शन लेने जा रहे हैं, तभी जाकर के हम पीछे हटेंगे, नहीं तो हम पीछे हटने की स्थिति में नहीं है। बच्चे यहाँ पर उग्र हैं, बच्चे डिस्टर्ब हैं, लेकिन हमारा कहीं से उद्देश्य ऐसा नहीं कि हम उग्र होकर के आपको माहौल को खराब करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। हम अपने अधिकार के लिए नहीं बोल सकते। अगर हमारे अधिकार को भी दबाया जाए तो सीधे सीधी तानाशाही है, तब गलत है, पूरी तरह से गलत है। हम अपनी बातों को रखेंगे, हम अपनी बातों के लिए हमेशा डटकर सामने रहेंगे, खड़े रहेंगे। हम हमारे पूरे सिस्टम के साथ इसको लेकर के खड़े रहेंगे, हम कभी पीछे नहीं हटने वाले हैं। ये गलत है, पूरी तरह से व्यवस्था गलत है और इस व्यवस्था के खिलाफ हमें आवाज उठाना पड़ेगा। जिस दिन से पेपर की बात हो रही थी उसी दिन से सारी चीजें कंफर्म थी। पेपर को लेकर के ऐसा माहौल बनाया गया, गवर्नमेंट ने केवल और केवल अपने चुनाव की प्रक्रिया को साधने के लिए, चुनाव की स्थिति को साधने के लिए यहाँ पर डेट दी, परीक्षा को ला करके सामने खड़ा कर दिया। पचास लाख लोगों के जीवन को नहीं समझा और जाकर के कह दिया कि चलो परीक्षा दो, फरवरी में पेपर दो। कैसे कोई, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आपके अंदर बुद्धिजीविता है, आपको समझ में आती चीजें, कौन डेढ़ महीने में पढ़ाई होकर के इतनी बड़ी परीक्षा को क्वालिफाई कर सकता है? कैसे यह संभव है, यह प्रक्रिया संभव थी? आपको सब पता था, आपको सब पता था कि यह गलत हो रहा है, यह व्यवस्था ही गलत है, लेकिन फिर भी आपने निर्णय लिया, आपने परीक्षा कराने का मन किया, परीक्षा का प्लान किया। पूरे प्रदेश के ही नहीं, पचहत्तर जिले के आठ से दस राज्य के अलग अलग लोग भी यहां पर आए, सबके मन में आज उत्तर प्रदेश क्वेश्चन मार्क है। क्यों क्वेश्चन मार्क है? कारण सीधा सीधा से यही है कि आपकी व्यवस्था ही डिस्टर्ब है, केवल और केवल प्रश्न व्यवस्था का है। आज पूरा टीचर वर्ग छात्रों के साथ खड़ा है। जब भी कभी कोई ऐसी बात होगी, हम हमेशा तत्परता के साथ खड़े रहेंगे और कभी पीछे नहीं हटने वाले हैं। चाहे जो भी अध्यापक, चाहे जो सिस्टम, चाहे जो कोचिंग संस्थान के टीचर छात्रों के साथ खड़े हैं, उनके साथ हमारा पूरा समर्थन है। हम भी पूरी अगुवाई के साथ इलाहाबाद से हम इस पूरी प्रक्रिया को प्रारंभ करेंगे। रवि सर इसको लेकर के पूरी तरह से तैयार है और हम सब उसके साथ साथ यहाँ पर खड़े होकर के इस प्रक्रिया में भाग लेने के लिए रेडी हैं। छात्रों को हम अभी से पूरा आश्वासन देते हैं, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं, हम पीछे नहीं हटेंगे, हम अपनी मांग को, अपनी बातों को रखेंगे। और आपको अगर समझदारी है, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप बुद्धिजीवी हैं, तो आपको इन बातों को समझना पड़ेगा और समझ करके हमें समाधान दीजिए, अपनी बातों से हमें आश्वासन दीजिए, हमें छात्रों को, छात्रों के भविष्य के बारे में एक निर्णय दीजिए, हमें हमें कंफर्म कर दीजिए, हम क्यों फालतू में हम डिस्टर्ब हों। हम सारा काम धाम छोड़ करके, हम लोग का भी घर परिवार जीवन है, हम लोग सब चीजें छोड़ करके केवल और केवल एक कार्य में उलझे, दिन रात सोते जगते केवल एक मन में आ रहा है कि बच्चों के साथ अन्याय ना होने पाए। इनको पढ़ाया है, इनको बनाया है, इनके साथ मेहनत करी है, रात दिन जग करके हम लोगों ने यहाँ पर स्ट्रगल किया है। आपने मेहनत नहीं किया है। आपने सर्कुलर जारी कर दिया कि पेपर होगा, आपने सर्कुलर जारी कर दिया कि दो दिन में पचास गुणे दो, मैं एक करोड़ की संख्या बोल रहा हूं, कम से कम एक करोड़ लोगों का आवागमन। कैसी शासन व्यवस्था, कौन पदाधिकारी भाई, कितने पढ़े लिखे डीएम हैं आप लोग कि सीधा सीधा तानाशाही पे चलते हैं, जो आदेश आ गया उसी को फॉलो कर लेते हैं। आपको नहीं समझ में आता है कि डेढ़ करोड़ एक करोड़ का मूवमेंट अगर प्रदेश में एक साथ ऐसी एक जगहों पर होगा, क्या पॉसिबल थी वो परीक्षा?
क्या वो परीक्षा पॉसिबल थी? सच में अगर आपके मन में एक चीजें आ रही तो थी, नहीं संभव थी, लेकिन आपने सब कराया और उसका परिणाम ये है। और एक परीक्षा नहीं, यहाँ पर हर परीक्षा के ऊपर प्रश्न है, हर परीक्षा के ऊपर। आर ओ आर ओ का पेपर सबसे पहले लीक, इसके पहले कि जितने भी सत्रह अठारह से पेपर होते जा रहे सब लीक, बीडीओ का पेपर लीक, लेखपाल का पेपर लीक, पेट तो पेट ही करा दिए, यूपी, यूपीएसआई की स्थिति आपने दुर्गति देख ली, कौन सा पेपर बचा है बताइए? कम से कम विश्वास तो जगाइए बच्चों के अंदर कि वो कुछ करने लायक हो, उनके अंदर सिस्टम के प्रति भरोसा हो। नहीं है भरोसा आज बच्चों के मन में, बच्चे डिस्टर्ब हो चुके हैं, बच्चे हताश हैं, वो पढ़ने लिखने और सिस्टम से पूरी तरह से परेशान हो चुके हैं। सरकार के खिलाफ आवाज इसीलिए बाकी सब मानते हैं, सरकार को मानते हैं, आपकी न्यायिक व्यवस्था को मानते हैं, आपके द्वारा लिए गए अलग-अलग जगहों पर एक्शंस को मानते हैं, लेकिन यह गलत है और एजुकेशन को अगर आप डिस्टर्ब करेंगे तो आप बचेंगे नहीं, आप रह नहीं पाएंगे, समझ लीजिएगा। ठीक है, मैं अपनी बात को बस यही कहूंगा कि यहां पर आप हमें बस न्याय दीजिए। आपके, आपके सबसे बड़े, सबसे बड़े पदाधिकारी की तरफ से नहीं तो मैं चाहता हूं सीधा मुख्यमंत्री जी इस बात को संज्ञान में लें, वो खड़े होकर के एक जो है वक्तव्य जारी करे, एक आश्वासन दे, बच्चों को एक डेट दे कि हाँ हम इस न्याय व्यवस्था मतलब इसको हम निष्पक्षता से जांच करेंगे और जांच करके एक से दो दिन के अंदर इसका निर्णय लें और हमें कंफर्म करें, हम भी शांत हो, हम भी बच्चों को फो-, मौका फोकस करें कि अपने भविष्य के प्रति और भी आगे की गतिविधियों में पार्टिसिपेट करें। बाकी हमारा कोई ऐसा नहीं कि हम यहाँ पर खड़े होकर चिल्लाए यही काम बचा हुआ है, नहीं, हम बच्चों के साथ लेकिन उनके हक के लिए हमेशा खड़े रहेंगे और ज-, ज-, जब तक जिंदा है तब तक खड़े रहेंगे, हम पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। रवि सर, रवि सर, आ, मैं आपको बताऊं, जब से ये हुआ है एक एक पल, मतलब इनका, इनके मतलब हम लोग तो फिर भी सोच रहे हैं कुछ और चीजों में लगे हुए, कुछ कक्षाएं पढ़ा ले रहे हैं, कुछ बच्चों के साथ लगे हुए, लेकिन यहां पर इनके मन में केवल एक बात यही चल रही है कि इन बच्चों को क्या हो, कैसे हो, ये हमसे बड़ी उम्मीद भरी नजरों से देख रहे हैं, हम इनको ऐसे इस मझधार में नहीं छोड़ सकते। तो नहीं छोड़ सकते तो हम लोग भी तो पूरा सिस्टम सब, सब साथ ही में खड़े हैं, हम कहीं से पीछे हटने वाले नहीं हैं। और हम चाहते हैं, हम अनुरोध करते हैं, इलाहाबाद प्रयागराज की जितनी कोचिंग संस्थान है, उनके जितने भी अध्यापक गण हैं, सब बच्चों को पढ़ाए हैं, सब बच्चों से ही हैं। बच्चों के बल पे आप बड़े बनते हैं, बच्चों के बल पर आप सामने आते हैं, खड़े होते हैं। आपको पूरी जिम्मेदारी के साथ, पूरी नैतिकता के साथ बच्चों के साथ खड़े होना होगा, एकजुटता दिखानी होगी। आपसी वैमनस्य या किसी भी तरह का अगर प्रतिरोध है, विरोध है, उसको छोड़ करके आप सामने आइए, सबके साथ खड़े होइए और सब एक साथ एकजुट में अगर हम एक दिशा में चलेंगे तो निश्चित तौर पर हम जो है प्रहार उतना तेज कर पाएंगे। और प्रहार कोई मध्य नहीं है, हम सही निर्णय ले सकेंगे, हम सही दिशा में आगे बढ़ सकेंगे और बच्चों के हित में कुछ कार्य कर सकेंगे। रवि सर इसकी पूरी अगुवाई के लिए तैयार है, हम सब पूरी अगुवाई के लिए तैयार है, हम पूरा साथ में साथ चलने को तैयार हैं, हम कहीं से भी पीछे हटने वाले नहीं हैं। उत्तर प्रदेश के इस कोने से लेकर उस कोने तक चारों तरफ की बात करूं, जितना भी टीचर वर्ग है, मुझे लगता है सब एक पक्ष होकर के एक सुर में बात कर रहा है और सब बच्चों के लिए। तो सब गलत नहीं हो सकते। जैसे गवर्नमेंट सोचती है कि सब गलत हैं, इसकी निष्पक्षता से जांच नहीं कर रहे हो, वो निष्पक्षता से ये जांच कर रहे हैं कि कौन विरोध में बोल रहा है हमारे, तो विरोध में जो बोल रहा है उसकी जांच अगर केवल कर रहे हैं तो गलत है ना। आप निष्पक्षता से इसकी जांच करो कि वो जो पेपर वायरल हुआ था, जो 18 तारीख वाला पेपर 17 को ही तैर रहा था सबके व्हाट्सएप पर, सबके टेलीग्राम ग्रुप पर, वो कहां था, उसका सोर्स क्या था। आपका साइबर सेल, आपकी सोशल नेटवर्किंग, आपकी मीडिया इस पर कार्य करे, आपका IT cell इस पर कार्य करे, तब समझे आप निष्पक्षता से जांच कर रहे हैं। आप निष्पक्षता से जांच करना मोबाइल से खोल करके कौन यूट्यूब चैनल, कौन कोचिंग संस्थान तेज बोल रहा है, कौन हमारे विरोध में बोल रहा है, किसकी वजह से हमें दिक्कत होगी, ये गलत है। ये निष्पक्षता से जांच नहीं होती है। निष्पक्षता से जांच वही है कि आप पेपर का सोर्स ढूंढिए, आप वो चैनल ढूंढिए, उसको खिलाफ एक्शन लीजिए। और हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं और हम जहां जहां गलत की बात आएगी बड़े मुखर होकर के सबसे पहले आपके सामने खड़े होकर के उसके खिलाफ बोलेंगे और निश्चित तौर पर बोलेंगे। तो आप निष्पक्षता से जांच उस दिशा में करिए, इस पर मत करिए कि कौन हमारे खिलाफ बोल रहा है। खिलाफ तो बोलेगा ही, आप कोई व्यक्ति थोड़ी हैं, व्यक्ति थोड़ी है व्यक्ति के खिलाफ बोला जा रहा है। आप एक पद हैं, हम पद पे आसीन बैठे लोग के खिलाफ नहीं बोलेंगे। हम जिनको वोट देते, जिनको बना के वहां पहुंचाते उनको नहीं, उनके खिलाफ नहीं बोलेंगे। जब हमारी बात हमारे, हमारे जीवन पर आएगी, हमारे बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होगा, तो हम उनके खिलाफ नहीं बोलेंगे, बिल्कुल बोलेंगे। ठीक है, इसमें हमें कोई डर नहीं है। हम भी पढ़े लिखे लोग हैं, हम भी जानते हैं सिस्टम को क्या होता है कैसे होता है, हम बिल्कुल बोलने के लिए तैयार हैं। आप इस पर ये मत सोचो कि हम पीछे हटने वाले इस तरह से इस गतिविधि में हैं, नहीं है। आप सभी लोग हमारा साथ दीजिए बच्चे, आप सभी लोग बड़े डिस्टर्ब हो, आपसे ज्यादा हम भी हताश बैठे हैं, परेशान हैं। हमारा मन, दिल, दिमाग कहीं कुछ करने में फोकस्ड ही नहीं है। हमारा केवल एक उद्देश्य है कि एक दिन, दो दिन, जो भी समय ले लें, हमें आश्वासन दे दें कि हम जो है निर्णय लेने जा रहे हैं। हम आपको कहीं ना कहीं से, हम, हम, हम किसी भी तरह से आपके साथ कोई गलत नहीं करने देंगे। एक बार मुख्यमंत्री जी आकर के सामने खड़े होकर बोल दें, हम लोग तैयार हैं चीजों को समझने के लिए, सुनने के लिए। हम कहीं से भी सिस्टम के अगेंस्ट होकर के काम करने वाले लोग नहीं हैं। हम लोग जो करते हैं उसका सही फल, सही स्वरूप क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, तब हम लोग कार्य करते हैं। मैं चाहूंगा रवि सर कुछ निर्देशित करें आपको।